कि दिल्नी के सरकार के समय, बहुत से सम्विधानिक प्रश्ण और सम्विधानिक संकट हुए, जिनके चलते विपक्षि दल लों भी आपको बहुत गेरा, मीडिया वालों भी आपके लिए बहुत आप। अलुट्षना के स्वरल मुकृत किया, तो उस सवाल को आप किस तरह से संबोधित करेंगे और आम आदमी पार्टी क्या भारती सम्मिदान में वास्तविक तोर पे विश्वास रखती है क्या भारती सम्मिदान को कुछ विशिश दर्जा देती है क्या उसके अंतरगत अपना कारे करने वाली है देखें दिल्ली में जो कुछ विघटनाय हुई उसको लेकर सही है कि विपक्ष ने, मेडिया ने आलोच नके आमाद्मी पार्टी जिस व्यवस्था परिवर्तन की बात करती है उसमें कोई भूलभूत परिवर्तन निश्चित रूप से अपेक्षित है लेकिन आमाद्मी पार्टी का एक ठहना है कि भारत का समिधान निश्चित रूप से विश्ववर्त जितने समिधाने उनमें से एक बहुत ही बढ़िया अच्छा समिधान है आप एक बात समझ देजिए कि हमारे पारटी की स्थापना किस दिन हुई पारटी की स्थापना ही सम्विधान किस दिन होई 26 नवमबर 2012 पारटी की स्थापना हुई एक ऐसे हिए पारटी के नेत्रुद्वन ने बहुती सोच उचार करके Constitution depping पर सम्विधान दिन के आउसर पर पार्टी की स्थापना की है इसमें ही यह साथ जाहिर होता है कि पार्टी के मन में सम्विधान में जो मुल्ले व्यवस्ता है उसके परी सरोपरी आधर है लेकिन एक बात आप ये भी समझ देजे कि हमारे सम्विधान में ही सम्मिधान समशोदन की भी यँ बस ता है तो भारत की सम्मिधान की जो Ekim मुलभूत विचार्धारा है उसको तो कोई भी थक्का ने गरा सकता है जो तो कोई भी बदल ले सकता है भारतीय जन्ता पार्टे करे लिटरोतो अलि जो NDA सरकार थी दिल्ली में उस समय उन्होंने सम्विधान की मुलभुत विचारधारा को ही बदनने के लिए एक कमिटी का गठिन किया था और उस समय मेरे जैसा कारे करता उसके विरोध में वैदान था और मैं आपको ये भी बता दू कि आज तक मेरे जिन्दगी में भारतिय सम्विधान में नहीत मुल्य विवस्ता के संदर्व में लगभग 300 से ज़्यादा व्यख्यान दिये और मुझे तो भारतिय सम्विधान में जो मुल्ले विवस्ता है, वो मेरे जीवन में सबसे परी आधर्नी ऐसी चीज लगती है, बिल्कुल आधर्नी लगती है, अरे भारतिय सम्विधान में कई ऐसे अच्छी चीज है, लेकिन भारतिय सम्विधान का प्रास्ता विग भी इतना मतलब भ्राव है कि उसके लिए दो धाइवेंटे बात करने पड़े लेकिन उसके जो पहले दो बाग क्या है कि वी दो पीपल हम भारत के लोग भारत के नागरिकों को ये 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 अधिकार मिले इस तरह की व्योस्ता मिले इसके लिए ये समिधान हमारे प्रती निहित करते हैं कितने सुन्दर शर्त है ऐसे कई समिधान हैं देश्वर में विश्वर में है जो समीधान अपने नागरिकों को जो अधिकार देता है ओज भारत का समिधान ये करता है कि हम भारत के नागरिक हमारे एक दूसरे के अधिकारों को मन्यता देते हैं मतलब भारत के सम्विधान में जो मानवी अधिकार है ये अधिकार सब्वे साची आपने और मैंने एक दूसरे को दिये है तो भारत के नागरिक एक दूसरे के अधिकारों के प्रती सचेत है और वो अधर करते हैं, इतनी सुन्दर कल्पन है भारतिय संधान के प्रास्ता लिखने, लेकिन दुर्भाग के वश कोई भी समिधान कितना भी अच्छा क्यों न हो, उसे अमल में लाने वाले लोग अगर अ प्रश्टा चार को करने के लिए, पकड़ने के लिए कुई सब्वेधान के जरूत है, वो तो समिधान में नीर जो, शमिधान संधुदर की जो प्रोईजन है उसे अमसार कर सकते हैं इस तरके के पुराने कानुन में कुछ बदलाओ वांगना ये तो समिधान भी और नही हो और समिधान का अनाधर भी कप होगा। ये इलेक्टेड गवर्वर्मेंट के पास उस राज्य में जो पुलिस व्यवस्ता है उसका नियंत्रन इलेक्टेड रिप्रेजेंटिटिव के पास होना चाहिए इसके लिए अगर कोई मुख्यमंत्री रास्ते पर धर्ना करके बैठता है राट दिलिर की राट की थन में भी रस्ते पर सोता है इससे समिधान का अनाधर होगा। या संसत के अंदर सवाल पूछने के लिए पैसा लेने से संसत का अनधर है। आज क्या हुआ हो राज संसत मुझे तो लगता है कि बाहर से अंधुलन करके भारतिय समिधान की मुल् जीने का अधिकार, तो हर नागरी को सम्मान से जीने का अधिकार मिले, इसके लिए अगर बाहर कोई रस्ते पर बढ़ता है, उससे समिधान का आदर बढ़ता है, बलकि समिधान के अंदर, एक दूसरे के आँख में मिर्च फेकना, मार्शल को थपड लगाना, कपड़े निका बिलकुल आउमान ना करें ही लोग, हमारा जो विवस्ता है, जो परशासन है आज, भारत के नागरीकों के मुलवुत अधिकारों को जो ताप पर रख रही है हर दिन, जो हमारी भेने बलातकार की शिकार होती है, उनके जीवन में तो पहले से ही अराजक है, कहा समिधान है जो दलितों की प्रति अत्याचार होते है, कहा समिधान के अधिकार है उनके जीवन में, किसान, दो लाग से जादा किसान उन्हें आत्मात्या की, क्या समिधान की मुल्ले व्यवस्ता को ताप पर रख रखनी दिया है प्रशासन व्यवस्ता ने, तो अगर इसके खिलाफ आ और शांततामय तरीके से सनद्शिर मारगों से द्यवस्था में बदलाव लाने पर भी आम आदमी पारटी का विश्वास है, आम आदमी पारटी कहीं भी इस बदलाव के लिए हिवसा के रास्ते पर भरोसा नहीं रखती है, जनलोग पाला आदोनन में लाखों नवजवान रास्ते पर आए लेकिन किसे ने पत्थर भी हाथ में नहीं लिया, ये पूरे विश्वहर में इसके मतलब एक अनोठी ऐसे गटना है, तो मुझे इस लगता है कि जो लोग समिधाम की मुल्य व्यवस्था को पहले से पाग पर रट्र प्रशाशन चला रहे है, उनका ये